नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। जैसा मैंने सीएमपी डिग्री College की आप, आपको काउंसलिंग के विषय में बताया, वैसे ही एक वीडियो हम डाल रहे हैं Jagat Taran girls degree College। अब एक एक सीरीज चलेगी अलग अलग कॉलेजेस की, जैसे जैसे College का नोटिफिकेशन आएगा वैसे वैसे हम College के विषय में आपको बताएंगे। अभी सीएमपी का आया है, जगत तारन का आया है, एसएस खन्ना का आया है, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। जगत तारन गर्ल्स डिग्री College का क्या कैसा प्रोसेस है, आप इस वीडियो के माध्यम से ध्यान से देखिए। जो लड़कियां हैं वो बहुत ध्यान से सुनेंगी, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है, यहीं पे आपको कन्फ्यूज सबसे ज़्यादा होना पड़ता है, क्योंकि इसका प्रोसेस थोड़ा सबसे ज़्यादा अलग है। यहाँ ऑनलाइन भी आना है, ऑफलाइन भी आपको आना है, दोनों तरीके से आपको एडमिशन कराना है। यहाँ पे मान लीजिए कि जगत तारन डिग्री College की सूचना आई है कि आप J T G D C dot A C dot in पर जाइए। जो भी लड़कियाँ एडमिशन लेने की इच्छुक हैं वो पहले चार तारीख से लेकर के दस तारीख तक अपना रजिस्ट्रेशन करें। देखिए, जगत तारन की वेबसाइट खुलती है, खुलने का मतलब ये है कि जैसे आपने इलाहाबाद विश्वविद्यालय का रजिस्ट्रेशन किया, जो भी लड़कियां हैं, सूचना आई है कि बीकॉम वाली लड़कियां जो है पहले रजिस्ट्रेशन करेंगी। किसका? चार तारीख से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट है जगत तारन का। तो आप जगत तारन डिग्री College की वेबसाइट पे जाएंगी, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे CUET UG वाले ऑप्शन पे। क्लिक करने के बाद फिर आप वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगी। उसका पैसा वैसा नहीं लगता, मेरे ख्याल से लगता नहीं, इतना मैं जानता हूँ। आप जब उसको रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा जगत तारन की वेबसाइट पे, यानी कि आप काउंसलिंग के लिए जा रही हैं, यानी रजिस्ट्रेशन आपका पहले होगा। तो मान लीजिए छः दिन में जितना रजिस्ट्रेशन हो, पाँच दिन में जितना रजिस्ट्रेशन लड़कियों ने किया, यानी चार पाँच छः सात आठ, इन पाँच दिनों में जो भी लड़कियां रजिस्ट्रेशन बीकॉम की करेंगी उनका फिर एनालिसिस किया जाएगा कि इतनी लड़कियों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन किया है। आपको रजिस्ट्रेशन कर देना है जगत तारन की वेबसाइट पे जाके, जो भी लड़कियां जगत तारन के लिए एडमिशन लेना चाहती हैं। फिर उसके बाद दो दिन में फिर आएगा मामला, फिर ऑफलाइन जो है आपका सीट अलॉटमेंट और ये सारे प्रोसेस होंगे। तो मान लीजिए कि ग्यारह सितंबर को डेट दी गई आपके लिए, नौ तो नौ को नोटिस आ गई कि बीकॉम कैटेगरी की जो रजिस्ट्रेशन लड़कियां बीकॉम की जगत तारन डिग्री College की वेबसाइट पे की हैं चार से नौ तारीख के बीच में, उसमें चार सौ नंबर के ऊपर की जितनी भी छात्र छात्राएं हैं वो ग्यारह तारीख को आके जगत तारन डिग्री College के परिसर में ऑफलाइन काउंसलिंग करवाएंगी। तो आपको ग्यारह तारीख को ग्यारह बजे पहुंचना है। कहाँ पे? इलाहाबाद। इलाहाबाद आपको ग्यारह बजे आना है ग्यारह तारीख को। अलग अलग डेट रहेगा, यानी चार सौ नंबर के ऊपर की छात्राएं ग्यारह तारीख को, साढ़े तीन सौ से ऊपर की छात्राएं बारह तारीख को, तीन सौ से ऊपर की छात्राएं तेरह तारीख को, O B C S C category इस तारीख को। तो वो नोटिफिकेशन जारी होगा अलग से ऑफलाइन के लिए, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये प्रोसेस वहाँ होगा। तो ग्यारह को जब आप College जाएंगी गार्जियन के साथ, तो वहाँ पे आपको आपका वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट का, फिर आपको सीट अलॉट किया जाएगा, आपका एडमिशन वहाँ पे कंप्लीट होगा। एडमिशन कंप्लीट होने के बाद आपको एक से दो दिन का समय दिया जाएगा जगत तारन डिग्री College की वेबसाइट पे जाके फ़ीस पेमेंट की। वहाँ पे आप जाके ऑनलाइन ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट होगी, ऑफलाइन नहीं होगी जगत तारन में। लेकिन आपको ऑफलाइन पहले जाना पड़ेगा काउंसलिंग के लिए। पहले आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे जगत तारन की वेबसाइट पे, जिनके लिए कहा जाएगा वही करेंगी। फिर आपको बुलाया जाएगा ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए और फिर आपको वहाँ से जब आप काउंसलिंग करवा के घर जाएंगे तो आपको फ़ीस पेमेंट के लिए बुलाया जाएगा। फ़ीस पेमेंट के लिए बुलाया जाए नहीं जाएगा, आपको उन्हीं की वेबसाइट पे जाके फ़ीस को पेमेंट करना पड़ेगा। जब आपका फ़ीस पेमेंट हो जाएगा तो आपका फ़ीस रसीद ऑनलाइन आ जाएगा जगत तारन की वेबसाइट पे। ये पूरा प्रोसेस जगत तारन डिग्री College का है। ऐसा ही बीए का होगा वहाँ पे। तो आपको मैंने सीधे साफ शब्दों में बता दिया कि पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा चार पाँच दिन, फिर उसके बाद देखिए जैसे मान लीजिए ग्यारह बारह तेरह चौदह ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, फिर चौदह से लेकर के खुलेगा कहाँ तक, उन्नीस तारीख तक कि अब फिर से आप रजिस्ट्रेशन करिए। यानी B A B S C B A और बी कॉम की जो लड़कियाँ बच गई हैं वो फिर से रजिस्ट्रेशन करें। चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह पाँच दिन खोल दिया गया फिर पोर्टल जगत तारन का। तो पाँच दिन में जितनी लड़कियाँ रजिस्ट्रेशन किए रहेंगी उनको बुलाया जाएगा बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो ये प्रोसेस जगत तारन का है, तो परेशान आप लोग अभी मत होइए। ये पोर्टल कई बार खुलता है, बहुत बार खुलेगा, अभी तो पहले राउंड का ही खुला है। तो ये हम प्रोसेस जगत तारन का आपको बता रहे हैं। सिंपल साफ शब्दों में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा पहले जगत तारन की वेबसाइट पे, ऑफलाइन काउंसलिंग होगी जगत तारन के परिसर में, उसका भी शेड्यूल आएगा, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया रहेगा वही जाके काउंसलिंग करवा पाएंगी। मान लीजिए आपने पहले राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो जब दूसरी बार पोर्टल जगत तारन का खुलेगा रजिस्ट्रेशन के लिए, उसमें आप जब करेंगे फिर आपको अगले राउंड में बुलाया जाएगा। तो ऐसा परेशान नहीं होना है कि हाय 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 हाय, ये सब नहीं करना है। ध्यान से सुनना है चीज़ों को और समझना है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।